दोस्तों, आज आपको बताएँगे क्रीपर वाइन या रंगून लगाने की विधि, जो इसे मधुमालती के नाम से जाना जाता है। ऐसे तो मधुमालती का बहुत सारा वेराइटी आता है, आज सभी बारे में बताएँगे। और यह सुगंधित फूल होता है, इससे पहले भी बहुत सारा सुगंधित फूल पे वीडियो बनाए हैं। अगर आप न्यू बिगिनर हैं या पहली बार लगा रहे हैं तो ज़रूर आप ये लगाइए। ये लगाइएगा तो देखिएगा आपके घर में बहुत सारा फूल अच्छा सा आएगा और इतना अच्छा गमकेगा जो आप जान के चौंक जाइएगा, इतना ज़्यादा महक होता है। और इसका फ्रेगनेंट चारों तरफ फैल जाएगा जैसे ये खिलने लगा है। तो हमारे तरफ तो एक प्लांट ये लगा दिए थे आज से तीन या चार साल पहले, वीडियो वो देखना होगा, तीन चार साल पहले का वीडियो वो आपको अवेलेबल मिल जाएगा। देखिए इसमें रंगून में या मधुमालती में आपको कितना अच्छा फ्लावर देगा। एक फ्लावर में मतलब बंच के तरह एक सौ दो सौ फ्लावर आ जाते हैं। अगर एक बार मैं जो खाद दिया हूँ या जो चीज़ दिया हूँ वो सब बता देंगे और गमला में आप कैसे लगा सकते हैं इसका भी पूरा डिटेल बताएँगे। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। पहली नंबर इसे धूप की आवश्यकता होती है। धूप आप फुल सनलाइट में रख सकते हैं और फुल सनलाइट में जैसे ही आप रखिएगा तो इसका प्लांट आराम से सर्वाइव करेगा। और इसका प्लांट का दाम भी ज़्यादा नहीं है, दस बारह रुपये में आराम से मिल जाएगा। मतलब दस रुपये में तो एनी टाइम मिलते रहता है। हर एक गार्डन मतलब गार्डन में जाइएगा, जहाँ भी नर्सरी हो आपके क्षेत्र में, वहाँ जाइएगा तो दस बारह रुपये में आराम से मिल जाएगा। और इसे लगाने के लिए भी आसान है। इसमें पचहत्तर परसेंट मिट्टी और पच्चीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट मिला दें और उसमें आप वर्मी कंपोस्ट जैसे ही मिला दीजिएगा, उसके बाद उसमें आप सरसों की खली डाल सकते हैं। सरसों की खली एक मुट्ठी और ये नीम अगर केक आपके पास अवेलेबल है तो एक मुट्ठी और सारा चीज़ को मिला दीजिए। उसके बाद पचहत्तर परसेंट मिट्टी भर दे जो भी गमला या कोई चीज़ में लगा रहे हैं और उसमें ही इसका बीच में ऐसे होल कर दे गमला में, जिससे पानी पूरा निकलते रहे। नहीं पानी निकलेगा तो आपका सर्वाइव नहीं करेगा। ये देखिए कितना छोटा प्लांट है, ऐसा बेबी स्टोन बहुत सारा निकला रहता है आपके पूरा क्षेत्र में। देखिएगा जो ये ऐसा छोटा छोटा प्लांट बहुत ज़्यादा जन्मा रहेगा जहाँ भी आप देखिएगा इसका प्लांट वहाँ। और उसमें आप जो गमला की मिट्टी में आप देखिए एन पी के उन्नीस उन्नीस है और पॉली इथिलीन या पॉली पॉलीथिलीन I P L का आता है, वही नाम से एक आता है, हम नाम लिख देंगे वो आप डाल दीजिएगा। और इसमें हम ये सब मिला के उसके बाद पोटास मिला देते हैं। और ये इतना मतलब हमारा तो बहुत बड़ा प्लांट है क्योंकि मैं गमला में नहीं लगाया था इसे, मैं गार्डन में ऐसे ही लगा दिया था जिससे मेरा प्लांट और भी सर्वाइव करने लगेगा और अच्छा से चल रहा है। और जैसे ही मैं ये सब मिला दिया और उसमें पोटास इसलिए मिलाया जो फ्लावर बहुत ज़्यादा बंच में आए। और आप इसमें वर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी में मिला देता हूँ, मतलब हम तो एक के जी मिलाते हैं क्योंकि मेरा बहुत बड़ा प्लांट है, एक के जी से ज़्यादा भी मैं कभी-कभी दे देता हूँ, उससे कुछ नहीं होता है। और इसमें जो होता है वो मैं सौ ग्राम के हिसाब रखता हूँ सारा खाद को मिला के, क्योंकि मेरा बहुत बड़ा प्लांट है और चार पाँच साल से मैं उसका कटिंग भी नहीं किया हूँ, वैसे ही वो रहता है। आप तो कटिंग करते रहिए क्योंकि गमला में लगाइएगा तो कटिंग करना ही होगा। इसका और रात रानी का दोनों एक ही जगह मैं लगा दिया था। मैं पहले दस रुपये या बारह रुपये में बिगनर था तो वो ऐसे ही लगा दिया था, उसके बाद ये सर्वाइव करने लगा। इस पर एक तिलकोर टाइप का जो आता है कुनरी, वो वाला हो जाता है जो बंद कुनरी के नाम से जाना जाता है। और देखिए कितना सारा बंच में फ्लावर दे रहा है, इसमें इतना इतना बंच बहुत ज़्यादा रहता है और इसका छोटा भी ट्यूबलेट बहुत ज़्यादा रहता है। आप इसका cutting से भी ग्रो कर सकते हैं। जहाँ भी प्लांट देखिए वहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारा ऐसा ट्यूबलेट जन्मा रहता है और वहाँ से आप ट्यूबलेट ले सकते हैं और उसे आराम से निकाल लीजिएगा जड़ से, वो फैला रहता है, एक सौ दो सौ प्लांट हो जाता है जहाँ एक प्लांट लग जाता है। और इसका सूखने का ज़्यादा चांस नहीं रहता है, सालों भर ये फ्लावर देते रहता है। मतलब अभी देगा एक बार, वर्षा के सीज़न में भी देगा। आजकल तो कुछ आदमी हाइब्रिड पे भी जाने लगे हैं, हाइब्रिड वाला भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन डेढ़ सौ रुपये में वो देता है। वो छोटा छोटा रहता है, लेकिन उसका गमक उतना ज़्यादा नहीं रहता है जितना इसमें फ्रेगनेंट है। और इसमें इतना फ्रेगनेंट रहता है जो आपका चारों तरफ महकने लगा है। इसका एक फ्लावर आप सूंघिएगा तो इतना ज़्यादा मन मोह लेगा जो आप समझ जाइएगा जो इतना ज़्यादा सुगंधित होता है। आप ज़रूर इसका प्लांट लगाएं और इसका प्लांट आपको नर्सरी में आराम से मिल जाएगा। कोई भी नर्सरी जाइएगा वहाँ पे आपको इसका रंगून या मधुमालती कहिएगा तो वो मिल जाएगा। और इसका प्लांट आप जैसे ही लीजिएगा तो इसमें ये पुराना प्लांट है और इसका एक बार प्लांट लगा दीजिएगा तो जंगल के तरफ फैल जाता है। अगर कोई प्लांट है उस पर चढ़ा दीजिएगा, लंबा वाला प्लांट हो, नीम या कोई चीज़ का पेड़ जो बड़ा हो, आम या का, तो उस पर पूरा छा देगा, इतना ज़्यादा इसमें रहता है। ये बोगनविलिया दोनों एक ही हमको लगता है फैमिली का है, क्योंकि फ्लावर भी दोनों का सेम ही रहता है और प्लांट का साइज भी दूसरे तरह का रहता है। इसमें थोड़ा कांटा उटा रहता है, आप देख के इसका cutting भी कीजिएगा, क्योंकि cutting करने में कांटा थोड़ा गड़ता है। मेरा तो एक बार हाथ तो पूरा कट गया था इसी के चक्कर में, क्योंकि इसमें कांटा जो रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है। मैं बराबर डाल इसका काट देता हूँ, लेकिन नीचे से फिर न्यू शूट होके आप जब भी काटे तो न्यू शूट को नहीं काटे, वो न्यू शूट को होने दे, पुराना वाला को डेड हेडिंग कर दे। पुराना वाला जैसे ही काटिएगा उसमें फ्लावर देना मतलब अभी बंद कर देगा। और वो जैसे ही अभी ये मौसम में तो फ्लावर देगा, मई जून जुलाई तक, अगस्त सितंबर तक ये फ्लावर देगा, क्योंकि बराबर देते रहेगा, बराबर झड़ते रहेगा, ऐसे ही होते रहता है। और उसके बाद ये बंद हो जाता है। ठंड के मौसम में ये डोरमेंसी में चला जाता है, उस समय फ्लावर नहीं देता है। लेकिन हाइब्रिड वाला में ऐसा नहीं है, हाइब्रिड वाला सभी दिन फ्लावर देते रहता है। इसलिए आप गमला में लगाने का सोच रहे हैं तो हाइब्रिड वाला भी लगा सकते हैं, ऐसे वाला भी लगा सकते हैं। आपको जो भी प्लांट मिले वो ऐसा लगा लीजिए। ये प्लांट ज़रूर आप अपने गमला में या घर में लगाएं। आप ज़्यादातर चांस है तो गार्डन में लगाएं। अगर गार्डन नहीं है आपके पास, मतलब बाहर वाला जो लोन होता है वो ऐसा टाइप का, तो आप मतलब ऊपर लगा दे छत पे और उसमें गमला में लगा दे। तो गमला में यही रहता है जो cutting करते रहिएगा तो आराम से सर्वाइव करेगा। छः महीना में आपका फ्लावर देने लगेगा। cutting से लगाए या जैसे भी लगाए। इसमें कलर भी अब आजकल दो तीन कलर हो जाता है, अपने आप इसमें कलर बदल लेता है। वाइट और रेड रहता है, पहले लाल रहता है फिर वाइट हो जाता है शाम के समय।
ऐसा पता नहीं कि होता है, इसमें दो कलर नहीं आता है, लेकिन ऐसे कलर में अब हाइब्रिड वाला में देखे हैं दो तीन कलर आने लगा है, पीला वाला भी कहीं कहीं देखे हैं, आप वो देख लीजिएगा। धन्यवाद। अगर इतना देर वीडियो देखे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। इस पर और भी वीडियो मैं अवेलेबल होगा तो मैं ज़रूर।